नमस्कार, मैं drhemantsharma आज आपको बताने जा रहा हूँ Intussusception के बारे में। ये क्या होता है, कब होता है, किन को होता है, क्या इसके कारण है। तो देखिए, Intussusception को हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि inversion of one portion of intestine within another, मतलब एक इंटेस्टाइन का पोर्शन दूसरे इंटेस्टाइन के पोर्शन के अंदर इन्वर्जन हो गया। जैसे कि ये इंटेस्टाइन है, अब ये वाली आंत ऐसे हो गई है, अंदर चली गई थोड़ी, तो इससे क्या होगा, जो स्टूल का रास्ता है, लेटरिन है, वो पास नहीं हो पाएगा, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा, पेट में दर्द होने लगेगा, कॉलिकी पेन होने लगेगा। जनरली Intussusception किस में देखा जाता है? ये बच्चों में देखा जाता है, दो साल से छोटे या अठारह महीने से छोटे बच्चों में। क्या ये एडल्ट्स में भी हो सकता है? बिल्कुल हाँ, ये एडल्ट्स में भी हो सकता है। इसके क्या सिम्टम्स होंगे, कैसे पहचानें कि Intussusception है या नहीं है? अगर छोटा बच्चा है, वो बोलता तो नहीं है कि मुझे दर्द है, पर वो रोएगा पंद्रह से बीस मिनट तक, क्राई लाउड, उसको उल्टी हो सकती है बच्चे को, स्टूल के अंदर ब्लड आ सकता है या म्यूकस आ सकता है, बच्चा एकदम सुस्त रहेगा, सोता ही रहेगा। ये चीजें होती है Intussusception में। और बड़ा है तो बड़े को रिकरेंट वॉमिटिंग, एब्डोमिनल पेन लंबे समय तक, मिक्स्ड स्टूल, ब्लड, म्यूकस, ये सब आ सकता है। भूख नहीं लगना, क्रैम्प्स आना, फटीग रहना, थकान रहना, ये बड़ों में भी सिम्टम्स आ सकते हैं। अब जो Intussusception है ये क्यों होता है, क्यों inversion of one portion of intestine into another हो जाता है? उसका कारण है जैसे कि वायरल इन्फेक्शन हुआ कोई, ऐसे तो अननोन है, पता नहीं क्या क्यों होता है Intussusception, पर कुछ टियोलॉजीज है, जैसे वायरल इन्फेक्शन है, किसी को कोई पॉलिप है, या किसी का कोई ऑपरेशन हुआ है, या पेशेंट को एडेशन है, या कोई ट्यूमर है, या मैकल्स डाइवर्टिकुलम है, ऐसी कुछ चीजें हैं मरीज के पास अंदर, जब मरीज को इन चीजों से सफर कर रहा है तो ये हो सकता है। Intussusception को कैसे हम डायग्नोज करें? इसको डायग्नोज करने के लिए सोनोग्राफी की मदद ले सकते हैं, या फिर हम सीटी स्कैन कर सकते हैं, या बेरियम एनीमा के थ्रू भी हम देख सकते हैं Intussusception डायग्नोज करने के लिए। अब यूएसजी इनमें क्या देखेंगे हम, जैसे टारगेट साइनस में दिखेगा, डोनट साइनस में दिखेगा, क्लॉ, बर्ड का जो क्लॉ होता है वो देख सकते हैं। अब इसको ट्रीट कैसे किया जाए Intussusception को, क्या ये इमरजेंसी है? देखो, अगर एक्यूट केस है, तुरंत दर्द चालू हुआ है, तो इसको 24 आवर्स के अंदर अंदर ट्रीट करना है। 80-90% Intussusception कई बार एनीमा, आरटी, राइल्स ट्यूब वगैरह डालने से भी ठीक हो जाता है। बेरियम एनीमा दे सकते हैं, बेरियम एनीमा जांच भी हो सकता है और बेरियम एनीमा डायग्नोसिस भी हो सकता है और ट्रीटमेंट भी हो सकता है पेशेंट को। वाटर सॉल्युबल कॉन्ट्रास्ट से भी ये कई बार अपने आप रिड्यूस हो जाता है। कुछ केसेस में Intussusception अपने आप ठीक होता है, कुछ केसेस में इसको इलाज की जरूरत पड़ती है।
नब्बे percent, eighty percent medications, life style, diet उससे ठीक हो जाता है। कई बार ये रीअकर भी होता है, दोबारा भी हो सकता है पेशेंट को जिनमें होने का टेंडेंसी है। तो test, other blood hormone test वगैरह, पेशेंट को कोई कॉन्स्टिपेशन तो नहीं रह रहा, उन चीज़ों का भी ध्यान देना होता है। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी। उसके अलावा इसको ट्रीट मेडिकली किया जा सकता है, दवाइयों से किया जा सकता है, पर बहुत एक्यूट इमरजेंसी है तो तुरंत 24 घंटे के अंदर ऑपरेट करेंगे। अगर Intussusception का कॉम्प्लिकेशन हो गया, जैसे आंतें गल गई, सड़ गई, नेक्रोसिस हो गया, परफोरेशन हो गया, पेरिटोनाइटिस हो गया, न्यूमोपेरिटोनियम, तो ऑपरेट करना पड़ता है। बट वो बहुत रेयर सिचुएशन है, हर आदमी को ऑपरेट नहीं करना पड़ता, ये बहुत कम लोगों में ऑपरेट होता है, बाकी ये अपने आप ठीक हो जाता है मेडिकेशन, डाइट, प्रॉपर डॉक्टर के गाइडेंस में रह के। अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपको भी Intussusception है और ऐसी समस्या है तो WhatsApp नंबर मेरा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें, WhatsApp पे जाके मैसेज करें और अपना Appointment बुक करें। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद, नमस्कार, गुड बाय, thank you. और diet life style important role play करता है। Thank you. Nutrition भी।